नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। हमारे चैनल की ओर से आप सभी दर्शकों को नववर्ष की ढेर सारी शुभकामनाएं। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi की लोकप्रियता देश में कितनी है ये हम सब जानते हैं। दरअसल न सिर्फ देश में बल्कि दुनिया के तमाम बड़े देश, अमेरिका से लेकर रूस तक प्रधानमंत्री Narendra Modi के कार्यकाल की प्रशंसा करते हैं, उनके कार्यों की लगातार प्रशंसा होती रहती है। और जिस तरीके से कोरोना काल में उन्होंने देश में काम किया, न सिर्फ देश में बल्कि किस तरीके से दुनिया के साथ भी अपने जो संबंध है वो बेहतर रखे, उस दिशा में ही दरअसल लगातार वो कार्य करते रहे और उसका ही अब नतीजा है कि वो न सिर्फ देश बल्कि दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता बन गए हैं। अमेरिका की data firm Morning Consult agency ने एक सर्वे किया है जिसमें ये बात सामने आई है कि दरअसल प्रधानमंत्री को दुनिया के सबसे अधिक स्वीकार्य नेता करार दिया गया है, यानी सबसे अधिक लोगों ने उन्हें पसंद किया है, न सिर्फ देश बल्कि दुनिया में। एजेंसी के मुताबिक प्रधानमंत्री Narendra Modi की कुल जो अप्रूवल रेटिंग है वो 55 रेटिंग रही है। एजेंसी की रिपोर्ट में ये भी साफ तौर पर दिखाया गया है कि Narendra Modi की जो लोकप्रियता है वो सभी विश्व के सभी बड़े नेताओं से सबसे ज्यादा है, यानी तमाम बड़े नेता विश्व के, फिर चाहे वो डोनाल्ड Trump हो, रूस के राष्ट्रपति हो या तमाम बड़े नेता हो, उन सभी को पछाड़कर प्रधानमंत्री Narendra Modi न सिर्फ देश बल्कि दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता बन गए हैं। आपको बता दें, अमेरिका की दरअसल ये मॉर्निंग कंसल्ट जो एजेंसी है ये तमाम जो बड़े नेता है देश भर के, दुनिया भर के और सरकार, उनकी अप्रूवल रेटिंग जारी करती है। और इसी दिशा में इस साल किस तरीके से कोरोना काल में प्रधानमंत्री Narendra Modi ने कार्य किया है उसका ही ये साफ तौर पर नतीजा है कि लोगों ने उन्हें पसंद किया। न सिर्फ देश में पसंद किए गए प्रधानमंत्री Narendra Modi बल्कि दुनिया में भी भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi का डंका बचा है और उसका ही नतीजा है कि वो न सिर्फ देश बल्कि दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता बन गए हैं। आपको बता दें, डाटा फर्म मॉर्निंग कंसल्ट के जो नतीजे सामने आए हैं सर्वे के, दरअसल उसके मुताबिक 75% लोगों ने प्रधानमंत्री Narendra Modi का पक्ष लिया, वहीं 20% लोगों ने प्रधानमंत्री Narendra Modi को स्वीकार नहीं किया। यानी प्रधानमंत्री Narendra Modi की जो कुल रेटिंग है वो 55% रही, 55% लोगों ने उन्हें स्वीकार किया। वहीं सर्वे में दुनिया के किसी भी और नेता को इतनी ज्यादा रेटिंग नहीं मिली है। हर कोई सिर्फ 20 से 30 के बीच सिमट कर रह गया, लेकिन प्रधानमंत्री Narendra Modi को इस सर्वे में, जो कि अमेरिका की एक Morning Consult एजेंसी है जो सर्वे करती है और उसमें प्रधानमंत्री Narendra Modi को 55% लोगों ने स्वीकार किया है एक अच्छे नेता के तौर पर, और कहीं ना कहीं उनकी लोकप्रियता जिस तरीके से दुनिया भर में अब छाई हुई है उसका ही ये नतीजा है कि प्रधानमंत्री Narendra Modi दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता बने हैं। वहीं आपको बता दें, फोर्ब्स की सूची में नंबर 1 पर रही जर्मनी की चांसलर एंजेला मार्केल की स्वीकृति जो रेटिंग रही वो 24% रही। जर्मनी की चांसलर को भी पीछे छोड़ते हुए प्रधानमंत्री Narendra Modi ने अपनी लोकप्रियता का डंका दुनिया में बजा दिया है। अमेरिका की data firm Morning Consult political intelligence ने दरअसल मौजूदा समय में 13 देशों के बीच ये सर्वे किया, जिसमें America, Brazil, Canada, France, Germany, Bharat, Italy, Japan, Mexico, दक्षिण कोरिया, स्पेन, यूनाइटेड किंगडम, संयुक्त राज्य अमेरिका, ये 13 वो देश थे जिनके बीच ये सर्वे किया गया और इन देशों के जो नेताओं की अप्रूवल रेटिंग जारी की है, जिसमें प्रधानमंत्री की जो रेटिंग है, भारत के प्रधानमंत्री की जो रेटिंग है वो 55% रही है। वहीं तमाम जो दूसरे देशों के नेता हैं, वहां के राष्ट्रपति हैं, तमाम जो बड़े चेहरे हैं, दरअसल उनकी रेटिंग बेहद कम रही है। एजेंसी के जो सर्वे सामने आया है उसमें प्रधानमंत्री Narendra Modi के अलावा जिन दूसरे नेताओं की लोकप्रियता में इजाफा देखा गया है उसमें मैक्सिको के राष्ट्रपति हैं, तो वहीं ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री भी हैं। कई ऐसे चेहरे हैं जिनकी लोकप्रियता में जरूर इजाफा जरूर हुआ है, लेकिन भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi को वो टक्कर नहीं दे पाए हैं और उसका ही नतीजा है कि भारत के प्रधानमंत्री को इतनी बड़ी तादाद में लोगों ने पसंद किया है, न सिर्फ भारत में बल्कि दुनिया में। वहीं आपको बता दें, दरअसल इस सर्वे में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन की रेटिंग बेहद ही नकारात्मक रही, यानी उनके समर्थकों ने ज्यादा संख्या में उन्हें पसंद नहीं किया और विरोध करने वालों की जो संख्या थी वो कहीं ना कहीं पसंद करने वालों से ज्यादा थी। आपको बता दें, बीते दिनों में दरअसल जिस तरीके से प्रधानमंत्री Narendra Modi ने न सिर्फ हिंदुस्तान में अपनी लोकप्रियता का परचम लहराया है बल्कि विश्व पटल पर भी कहीं ना कहीं वो छाए रहे हैं और उसका ही नतीजा है कि अमेरिका से लेकर सऊदी अरब और कहीं ना कहीं दुबई तक प्रधानमंत्री Narendra Modi को वहां के सर्वोच्च सम्मान से नवाजा गया है। यह दर्शाता है कि किस तरीके से प्रधानमंत्री Narendra Modi न सिर्फ हिंदुस्तान में कार्य कर रहे हैं, हिंदुस्तान को विकास की ओर, उसकी अर्थव्यवस्था को मजबूत करने की ओर लगातार कदम बढ़ाए जा रहे हैं, बल्कि विश्व के तमाम बड़े देशों के साथ किस तरीके से उनके रिश्ते मजबूत हैं और किस तरीके से वो विश्व के तमाम देशों के साथ हर एक क्षेत्र में जो एक कह सकते हैं कि गठजोड़ बनाए हुए हैं, उसका ही ये नतीजा है कि लोग इतनी ज्यादा संख्या में उन्हें पसंद कर रहे हैं। भारत में अगर बात की जाए तो लगातार प्रधानमंत्री की जो लोकप्रियता है वो छाई रही है हर एक मौकों पर, चाहे फिर वो ट्विटर के जरिए हो, सोशल मीडिया के जरिए हो या उनके कार्यकाल को लेकर तमाम जो सर्वे किए गए, देश के दुनिया के तमाम जो बड़े चेहरों का सर्वे किया गया, उसमें भी प्रधानमंत्री जरूर शामिल रहे हैं Narendra Modi. तो लगातार प्रधानमंत्री Narendra Modi की लोकप्रियता का डंका देश और दुनिया में बजता रहा है। और एक बार फिर से इस कोरोना काल में, यानी ये संकट भरा समय था, ये चुनौतियों भरा समय था, लेकिन प्रधानमंत्री Narendra Modi ने इस चुनौती को भी बेहद ही सरल तरीके से पार कर लिया और उसका ही ये नतीजा है कि अब देश और दुनिया के लोग उन्हें इतनी बड़ी तादाद में पसंद कर रहे हैं। और दूसरी खास बात यह है कि दरअसल प्रधानमंत्री Narendra Modi का ये दूसरा कार्यकाल है, यानी दूसरी बार वो प्रधानमंत्री देश के बने हैं और अब तक उन्हें कई बड़े देशों ने अपने सर्वोच्च सम्मान से नवाजा है। दरअसल ये सर्वोच्च सम्मान उन्हीं को मिलता है जो कहीं ना कहीं दूसरे देशों के साथ अच्छे संबंध रखते हैं, अच्छा अपने देश के लिए कार्य करते हैं और इसी कड़ी में प्रधानमंत्री को लगातार ये सम्मान मिल चुका है। हाल ही में अमेरिका की तरफ से प्रधानमंत्री को लीजन ऑफ मेरिट से सम्मानित किया गया। ये अमेरिका का सर्वोच्च मिलिट्री सम्मान है जिससे प्रधानमंत्री को नवाजा गया है। ये दरअसल प्रधानमंत्री को ये सम्मान भारत और अमेरिका की रणनीतिक साझेदारी बढ़ने के साथ भारत को विश्व की महान शक्ति के रूप में उभारने को लिए दिया गया है। यानी किस तरीके से भारत को उन्होंने मजबूत बनाया और कहीं ना कहीं विश्व के सामने खड़ा किया और एक मजबूत शक्ति आज भारत विश्व के दूसरे देशों के साथ है और कहीं ना कहीं उन्हें टक्कर दे रहा है। तो उसका ही ये नतीजा है कि अमेरिका ने लीजन ऑफ मेरिट से प्रधानमंत्री Narendra Modi को सम्मानित किया। और आपको बता दें, अमेरिका प्रधानमंत्री Narendra Modi को अपना सर्वोच्च सम्मान देने वाला पहला देश नहीं है, बल्कि इससे पहले सऊदी अरब ने प्रधानमंत्री Narendra Modi को Order of Abdul Aziz Al Saud, State Order of Ghazi Amir Amanullah Khan और Grand Collar of the State of Palestine award 2018 प्रदान कर चुका है। यानी इससे पहले भी प्रधानमंत्री Narendra Modi को कई सर्वोच्च सम्मान मिल चुके हैं, न सिर्फ अमेरिका बल्कि सऊदी अरब से लेकर रूस और कई तमाम बड़े देश हैं, मालदीव, बांग्लादेश, ये तमाम बड़े ऐसे देश हैं जिन्होंने प्रधानमंत्री Narendra Modi को सम्मानित किया है अपने सर्वोच्च सम्मान से। जब भी प्रधानमंत्री किसी देश की यात्रा पर जाते हैं तो कहीं ना कहीं उन्हें हर तरीके से पूरा सम्मान दिया जाता है, उन्हें सम्मानित किया जाता है और उसका ये साफ तौर पर दिखाता है कि किस तरीके से प्रधानमंत्री Narendra Modi न सिर्फ देश में बल्कि दुनिया में एक मजबूत नेता की छवि रखते हैं और लगातार भारत को एक विकास की ओर, उसकी अर्थव्यवस्था को मजबूत करने की ओर अग्रसर हैं। लेकिन वहीं दूसरी ओर जिस तरीके से लगातार विपक्ष प्रधानमंत्री Narendra Modi पर हमला साधता है, उसका दरअसल नतीजा ये होता है कि अब प्रधानमंत्री Narendra Modi न सिर्फ देश के बल्कि दुनिया के मजबूत नेताओं, लोकप्रिय नेताओं की लिस्ट में शुमार है और ये उसका ही नतीजा है कि वो कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री को और मजबूत बनाते जाते हैं। आपको बता दें, अमेरिका से लेकर रूस तक प्रधानमंत्री Narendra Modi को सर्वोच्च सम्मान से नवाजित कर चुके हैं और लगातार प्रधानमंत्री Narendra Modi भारत में भी जिस तरीके से कार्य कर रहे हैं, जिस तरीके से उनकी सरकार के में कार्य चल रहे हैं, विकास का कार्य हो चाहे फिर तमाम योजनाएं हो, तो हर तरीके से वो एक्टिव रहते हैं और हर एक चीज़ पर उनकी नज़र रहती है। हर एक गतिविधि जो भारत में चल रही है उस पर उनकी नज़रें टिकी रहती हैं। और इसी बीच अब प्रधानमंत्री Narendra Modi ने विश्व का सबसे बड़ा टीकाकरण अभियान भारत में शुरू करने की योजना बना ली है। दरअसल कोरोना संकट में अब कोरोना वैक्सीन के टीकाकरण अभियान की शुरुआत प्रधानमंत्री Narendra Modi ने कर दी है। उन्होंने दरअसल गुजरात के राजकोट में एम्स की आधारशिला रखते हुए ये साफ तौर पर कहा कि अब दुनिया का सबसे बड़ा टीकाकरण अभियान चलाने की तैयारी भारत कर रहा है। आने वाले वक्त में भारत के हर एक नागरिक को वैक्सीन पहुंचेगी कोरोना की, ये भी प्रधानमंत्री साफ कर चुके हैं। तो प्रधानमंत्री लगातार इस ओर अग्रसर हैं कि किस तरीके से जो कोरोना काल आया तो तमाम चुनौतियां हिंदुस्तान के सामने भी थी, ना सिर्फ दुनिया के सामने बल्कि हिंदुस्तान के सामने भी थी। ना सिर्फ विकास की गति को बनाए रखना था बल्कि अर्थव्यवस्था को भी कहीं ना कहीं डगमगाने नहीं देना था और ये बखूबी प्रधानमंत्री Narendra Modi ने करके दिखाया है। और अब जब कोरोना की वैक्सीन को लेकर तमाम सवाल खड़े हो रहे थे, उस बीच प्रधानमंत्री ने कहा कि दरअसल दुनिया का सबसे बड़ा टीकाकरण अभियान अब भारत की ओर से चलाया जाएगा कोरोना वैक्सीन को लेकर। वहीं आपको बता दें, जिस तरीके से 2020 चुनौतियां भरा रहा कोरोना का समय था, ऐसे में स्वास्थ्य को लेकर तमाम सवाल उठे, लेकिन प्रधानमंत्री Narendra Modi ने अपने 2021 का मिशन भी ये बता दिया है कि दरअसल स्वास्थ्य ही संपदा है, ये हमें 2020 ने बता दिया। ऐसे में 2021 में सरकार की ये पूरी कोशिश होगी कि देश में स्वास्थ्य सेवाओं को जिस भी तरीके से बेहतर बनाया जा सके बेहतर बनाया जाएगा और आने वाले वक्त में ऐसी अगर कोई भी परिस्थिति देश के सामने आती है तो उससे निपटा जा सके, इसकी पूरी तैयारी सरकार की तरफ से की जाएगी। तो यही वो चीजें हैं, यही वो कारण है कि प्रधानमंत्री Narendra Modi को न सिर्फ हिंदुस्तान में इतना ज्यादा पसंद किया जाता है बल्कि विश्व में उनकी लोकप्रियता का डंका बजता है। और एक बार फिर से अब अमेरिका की इस एजेंसी का सर्वे जो सामने आया है उसमें भी ये लोगों ने बता दिया है कि दरअसल भारत ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में प्रधानमंत्री Narendra Modi, भारत के प्रधानमंत्री का डंका किस तरीके से बजता रहा है और ये उनके कार्यों का ही नतीजा है कि लोग उन्हें इतना ज्यादा पसंद कर रहे हैं। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।